बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Linkin Solution. Shopify versus WooCommerce, कौन सा प्लेटफॉर्म ज़्यादा बेस्ट है, फास्ट है, फ्री है, रिलायबल है और कौन सा हमारे लिए प्रॉफिटेबल है, तो आज की वीडियो में हम कंपेयर करने लगे हैं। अगर आप Shopify पे काम करना चाहते हैं या woocommerce पे काम करना चाहते हैं तो आपके लिए कौन सा बेस्ट ऑप्शन है। इससे पहले कि आप पैसे इन्वेस्ट करें, इससे पहले कि आप स्टार्ट लें और अपना टाइम वेस्ट करें, तो ये वीडियो मस्ट एंड तक देखें ताकि आपको पता चल सके कि आपके लिए कौन सा प्लेटफॉर्म बेस्ट है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो में आपके साथ बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें शेयर करने वाले हूँ, तो इसलिए इस वीडियो का कोई भी स्टेप मिस ना करें और एंड तक देखें। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो जी दोस्तों, मेरा नाम है arif मोहम्मद और आप देख रहे हैं Linkin Solution यूट्यूब पे। So let's discuss about Shopify and WooCommerce. Shopify के बारे में तो बहुत सारे लोग जानते हैं और woocommerce के बारे में बहुत सारे लोग जानते हैं। अगर आप woocommerce के बारे में नहीं जानते तो ये वीडियो आपके लिए और भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आप मस्ट देखें। ओके, Shopify हम यूज़ क्यों करते हैं? हम ड्रॉप शिपिंग के लिए यूज़ करते हैं, उस पर हम स्टोर बिल्डअप करते हैं। चाहे आप इस पर ड्रॉप शिपिंग करो या चाहे उस पर बी टू सी बिजनेस करो, लेकिन उस पर आप अपना स्टोर क्रिएट करके अपने प्रोडक्ट सेल कर सकते हो। Shopify हमें क्या देता है और हम Shopify को क्या देते हैं, और woocommerce हमें क्या देता है और हम woocommerce को क्या देते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें कंपेयर करने लगा हूं और एक एक चीज़ आपको बताने वाला हूं, फिर आपकी मर्जी है, आप ही डिसाइड कर पाएंगे कि, कि आपके लिए कौन सा प्लेटफॉर्म बेस्ट रहेगा और प्रॉफिटेबल रहेगा। तो सबसे पहले बात करते हैं Shopify की। Shopify जो है एक फुली होस्टेड प्लेटफॉर्म है, जहां पे आप कुछ ही टाइम में, कुछ ही मिनट्स में या कुछ ही घंटों में अपना स्टोर रेडी कर सकते हैं। वहाँ पे कुछ होस्टिंग डोमेन वगैरह आपको नहीं लेनी पड़ती, होस्टिंग आपको नहीं लेनी पड़ती, डोमेन आप लेते हो Shopify पे और वहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस जो है वो मिल जाते हैं अपने स्टोर बनाने के लिए। अगर Shopify की सब्सक्रिप्शन की बात करें तो Shopify की जो बेसिक सब्सक्रिप्शन है वो 39 यूएसडी डॉलर से जो है ना वो स्टार्ट हो जाती है और तकरीबन 399 डॉलर तक जो है मंथली Shopify आपसे चार्ज करता है। हर मंथ अगर आपकी सेल होती है नहीं होती, आपने स्टोर बना लिया है तो आपको हर मंथ Shopify को जो है थर्टी नाइन यूएसडी से लेकर थ्री नाइन्टी नाइन यूएसडी तक जो है ना वो आप Shopify को पे करते हैं मंथली, उनकी जो फीस है। ठीक है, फर्स्ट थ्री मंथ्स के लिए आप वन डॉलर वाला प्लान भी जो है ना वो जो ऑफर में है वो भी परचेज कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद जो आपने कंसिस्टेंटली पे करना है हर मंथ वो तकरीबन अगर आप बेसिक वाला लेते हैं तो आपने thirty nine USD dollar Shopify को पे करने होते हैं। अगर स्टोर डेवलपमेंट की बात करें, अगर हम Shopify पे स्टोर बनाते हैं तो आपको सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। वहाँ पे आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपना स्टोर जो है वो आप क्रिएट करते हैं और वहाँ पे जो है ना एक एक चीज़ को जो है आप सेटअप कर सकते हैं। तो ये तो कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई Shopify के बारे में। अब मैं आपको woocommerce के बारे में कुछ चीज़ें बताता हूँ, फिर आगे और भी सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं। अब woocommerce क्या चीज़ है? अब देखो, जिस तरह हम Shopify पे अपना स्टोर बिल्ड करते हैं, अपना स्टोर बनाते हैं, अपने प्रोडक्ट सेल करते हैं, तो सेम जो है हम woocommerce को लेके भी अपना स्टोर बना सकते हैं WordPress पे, ठीक है। WordPress पे हम अपना स्टोर बना के woocommerce प्लगइन जो है वो इंस्टॉल करके हमारा जो eCommerce platform है एक ही प्लगइन से हमारा पूरा एक्टिवेट हो जाता है और हम उससे अपने प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं woocommerce के ज़रिए WordPress स्टोर बना के। तो woocommerce जो है ना वो all in one e commerce platform है। बस एक ही प्लगइन आप इंस्टॉल करेंगे अपने स्टोर पे और आपको eCommerce के सारे features जो है वो woocommerce के थ्रू मिल जाते हैं। और अगर हम woocommerce या WordPress की बात करें, जहाँ पे अगर हम स्टोर बनाते हैं, Shopify में नहीं बनाते, तो woocommerce जो है या WordPress जो है वो कम्प्लीटली फ्री है। वहाँ पे आपको कुछ मंथली चार्जेस नहीं देने पड़ते। सेम जो Shopify पे आप करते हो वो आप woocommerce को लेके भी करते हैं विदाउट एनी फीस। लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ ये है कि जिस तरह Shopify जो है वो सेल्फ होस्ट एक प्लेटफॉर्म है, तो यहाँ पे woocommerce पे या WordPress पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको होस्टिंग और डोमेन परचेस करनी पड़ती है। तो अब आपको अगर होस्टिंग के बारे में नहीं पता तो होस्टिंग का भी मैं आपको बताता हूँ वी डिटेल्स के आपने कहाँ से लेना है, कैसे लेना है और क्या और कैसे करना है आपने, ठीक है। वैसे होस्टिंग क्या चीज़ है? होस्टिंग हम इंटरनेट पे एक स्पेस लेते हैं, ठीक है, और उस पर अपना वेबसाइट रख देते, मतलब अपना वेबसाइट उस पर होस्ट कर देते, जो भी हमारा online store है। और एक साल के लिए या दो साल के लिए जब हम लेते हैं या तीन साल के लिए, जितने भी टाइम के लिए आप लेते हो, वो हमारे पास उसकी जो ओनरशिप होती है और हमारी जो वेबसाइट है उस चीज़ पे चल रही होती है। अब Shopify पे हमें ये नहीं लेना होता, वहाँ पे हमें मंथली चार्जेस देने होते हैं। यहाँ पे woocommerce में जो है हमें होस्टिंग और डोमेन परचेज करनी होती है। तो अगर हम इसको कंपेयर करें कि यहाँ पे Shopify हमें महंगा पड़ रहा है या woocommerce महंगा पड़ रहा है, तो मैं आपको बताता हूँ कि आपने कहाँ से और कैसे आप होस्टिंग ले सकते हो और होस्टिंग की प्राइसेस क्या क्या होती है। तो जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है उस पर आप क्लिक करेंगे तो आप आ जाएंगे इस ultahost वेबसाइट पर। यहाँ पर आपको होस्टिंग मिल जाएगी बहुत ही चीप प्राइस में। तो ये एक बहुत ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म है और यहाँ से आप होस्टिंग परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है। अगर कुछ लोग न्यू है woocommerce या WordPress को लेके और यहाँ पे इन्होंने काम नहीं किया, तो जिस तरह मैंने आपको बताया कि सबसे पहले आपको होस्टिंग परचेज़ करनी होती है और एक डोमेन आपको परचेज़ करना होता है। वो आपने कैसे परचेज़ करनी है? सबसे पहले जैसे ही आप इस वेबसाइट पे आएंगे, यहाँ पे ऑप्शन है होस्टिंग का, और जैसे ही यहाँ पे आप आएंगे यहाँ पे आपको मिल जाएगा WordPress होस्टिंग, ठीक है। आपने WordPress होस्टिंग पे भी क्लिक करना है, यहाँ पे आपको शेयर्ड होस्टिंग भी मिल जाता है और VPS होस्टिंग भी आपको मिल जाता है, ठीक है। अगर आपने WordPress का लेना है, अब जो कि eCommerce के लिए हम WordPress होस्टिंग ही लेते हैं, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। अब देखो आपको पता चल जाएगा कि अब आपने यहाँ पे कितने पैसे पे करने हैं। Shopify को हम कितना पे करते हैं और यहाँ पे वन टाइम अगर हमने एक साल के लिए लेना हो तो हमने कितने पे करने हैं। तो यहाँ पे मैं आता हूँ और यहाँ पे pricing में मंथली भी आप ले सकते हैं, ईयरली भी आप ले सकते हैं, टू ईयर के लिए भी आप ले सकते हैं और थ्री इयर्स के लिए भी आप ले सकते हैं। अगर आप ईयरली लेते हैं थर्टी परसेंट आप है, अगर आप दो साल के लिए लेते हैं तो फोर्टी परसेंट आप है, और अगर आप तीन साल के लिए लेते हैं तो फिफ्टी परसेंट आपको ऑफ मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे अब देखो यहाँ पे पैकेजेस हैं, एक तो है अल्ट्रा WordPress, जो कि आपको दो अशारिया अस्सी डॉलर पर मंथ आपको मिल रहा है, दो अशारिया अस्सी डॉलर पर मंथ, ठीक है। अब इसमें क्या क्या है, यहाँ पे इसमें लिखा, यहाँ पे आप इसमें एक वेबसाइट होस्ट कर सकते हो। मतलब अगर आप ये प्लान लेते हो तो आप अपना इस पर एक स्टोर बना के इस पर रन कर सकते हो। इसमें आपको तकरीबन thirty G B S S D storage और टेन थाउजेंड मंथली कस्टमर के विजिट्स, ये सारी चीज़ें जो इसमें मिल जाते हैं। इसमें आपको फ्री WordPress मैनेजर भी मिल जाता है, ईमेल अकाउंट भी इसमें आपको एक मिल जाता है, प्रोफेशनल ईमेल जो होता है वो भी आपको इसमें फ्री मिल जाता है। C L I W O P दो डेटाबेस आपको मिल जाते हैं। अगर आप यहाँ पे ये वाला पैकेज लेते हो WordPress स्टार्टर का तो four point five zero dollar का आपको पर मंथ का मिल रहा है। यहाँ पे इस पर आप हंड्रेड वेबसाइट्स बना सकते हो, हंड्रेड वेबसाइट इसमें आप जो है ना वो पार्क कर सकते हो, इसी स्टोरेज पे आप बना सकते हो। हंड्रेड जी बी इसमें एस एस डी स्टोरेज है और इसमें बहुत सारे features हैं। अगर इस तरह अगर आप देखें बिजनेस WordPress को तो six point five zero dollar per month है, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप V P S service WordPress server को देखें तो ये सबसे महंगा ट्वेंटी थ्री है, ये जो कि आपको ज़रूरत नहीं है इस चीज़ की। जब आप बेसिकली स्टार्ट करना चाह रहे हो तो मैं आपको बोलूँगा टू पॉइंट एट ज़ीरो वाला आप ले लें, टू पॉइंट एट ज़ीरो वाला बेसिक से स्टार्ट करें। तो यहाँ पे आपको देखो हम thirty nine U S D per month दे रहे हैं Shopify को, और यहाँ पे हम दे रहे हैं दो अशारिया अस्सी dollar, two point eight zero dollar एक महीने का। अब साल का हिसाब लगाए कितना बन रहा है, तो ये चीप जो है ना हमें पड़ रहा है। तो यहाँ पे अगर आपने woocommerce पे आना है काम करने के लिए तो प्राइसेस आपके सामने है, यहाँ से आप परचेज़ कर सकते हैं ऑर्डर पे क्लिक करके, अपने डिटेल्स पुट करके, और यहाँ पे आपको होस्टिंग मिल जाएगी, ठीक है। आपने होस्टिंग लेनी है। सेकंड चीज़ जो आपको चाहिए वो आपको चाहिए डोमेन। डोमेन आपको कैसे मिलेगा? सेम यहाँ से आपको डोमेन भी मिल जाएगा और वो भी बहुत ही कम प्राइस में मिलता है। अब डोमेन क्या चीज़ है? डोमेन जो आपके वेबसाइट का नाम होता है W W dot फलां डॉट कॉम, वही डोमेन होता है जो मतलब आपके स्टोर का नाम है। W W dot big deals dot com, W W dot Amazon dot com, ये भी एक डोमेन है। W W dot noon dot com, ये भी एक डोमेन है। तो जो डोमेन है वो भी आप लेंगे अपने वेबसाइट के लिए। तो यहाँ पे आप डोमेन्स पे आएंगे, डोमेन्स पे क्लिक करेंगे, रजिस्टर्ड न्यू डोमेन पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको अपना डोमेन सर्च करना है। फॉर एग्जांपल आपके स्टोर का नाम है हाइपर कार्ट, यहाँ पे आप लिख के हाइपर कार्ट और इसको आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे अगर आपके स्टोर का डोमेन अवेलेबल है और किसी और ने नहीं लिया इंटरनेट के ऊपर तो वो आपको मिल जाएगा। देखो अब यहाँ पे ये अवेलेबल नहीं है, यहाँ पे आपको आ, ये आपको सजेशन दे रहा है कि कौन कौन सा डोमेन अवेलेबल है, इसको आप बाय कर सकते हो। तो तकरीबन तेरह डॉलर से लेकर आपको डोमेन मिल सकता है और जितना आपकी हाई वैल्यू वाला डोमेन हो, बहुत अच्छा नाम हो, वो थोड़ा फिर महंगा होता है। तो आप बेसिक नाम से ले लें और बेसिक होस्टिंग ले लें, तो यहाँ पे ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है। तो इस तरह अगर हम काम करते हैं woocommerce पे, WordPress पे, तो यहाँ पे होस्टिंग हम बाय करते हैं और डोमेन बाय करते हैं। एक एक साल के लिए जब आप बाय करते हो तो फिर आपको कुछ नहीं पे करना होता, मंथली या ऐसा कुछ नहीं है लाइक Shopify. तो यहाँ पे आप फ्री ऑफ कॉस्ट इस प्लेटफॉर्म को फिर यूज़ कर सकते हैं फॉर द ईयर्स। अगर आपने दो साल के लिए तो दो साल आराम से बैठे और काम करें, अगर आपने एक साल के लिए तो एक साल बैठ के आप इसको साइड पे। तो अच्छा जी, इसके अलावा अगर हम और बात करें Shopify के बारे में तो Shopify जो है वो सिंपल है और इजी है बिगनर्स के लिए। अगर आप बिगनर हैं तो वो बहुत ईजी है, मतलब आप फटाफट स्टोर रेडी करो और प्रोडक्ट जो है ना उस पर सेल करना शुरू कर दो। अगर हम woocommerce की बात करें तो वहाँ पे आपको थोड़ा टेक्निकल होना पड़ता है, वहाँ पे आपको थोड़ी बहुत चीज़ें जो है ना वो सीखनी पड़ती है और वो सीख के आप काम करेंगे। तो Shopify में भी आपको सीखनी पड़ती है, लेकिन woocommerce की भी नॉलेज आपके पास होनी चाहिए। अगर आपके पास वो नहीं है तो थोड़े बहुत आप नॉलेज लेते हो टेक्निकली उस चीज़ को रन करने के लिए, तो वहाँ पर वो आप रन कर सकते हैं। अगर हम स्टोर कस्टमाइजेशन की बात करें कि हम अपने स्टोर को बहुत खूबसूरत बनाएं, बहुत अच्छा बनाएं, उसमें अच्छे वेरिएशंस, कलर वेरिएशंस यूज़ करें, डिज़ाइन यूज़ करें, बैनर्स यूज़ करें और बहुत एक अच्छा प्रोफेशनल स्टोर बनाएं, तो इस लिहाज से Shopify बहुत लिमिटेड है। Shopify के बहुत सारे थीम्स आपको मिल जाते हैं, लेकिन वो आपको पेड थीम्स जो है ना वो बहुत ज़्यादा मिलते हैं, फ्री आपको नहीं मिलते। तो अगर कस्टमाइजेशन को लेकर अगर हम Shopify को देखेंगे तो वहाँ पे वो लिमिटेड है, ज़्यादा कस्टमाइजेशन उसमें आप नहीं कर सकते जो नेक्स्ट लेवल या प्रोफेशनल लेवल तक की होती है। बस आपका एक बेसिक सा या थोड़ा अच्छा सा स्टोर उस पर बन जाता है। अगर आप उसमें अच्छा खासा थीम यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी आपको परचेज़ करना होता है, पेड थीम्स होते हैं और उसको लेके आप अपना स्टोर जो है ना वो खूबसूरत बना सकते हो और अच्छा बना सकते हो या प्रोफेशनल बना सकते हो। अगर हम woocommerce पे ये चीज़ देखें तो वहाँ पर आपके पास फुल कंट्रोल होता है, वहाँ पर कस्टमाइजेशन की भरमार है। आप जैसे कस्टमाइजेशन करना चाहें आप कर सकते हैं, अपने स्टोर को जितना भी प्रोफेशनल बनाना चाहे, जितना भी नेक्स्ट लेवल तक आप उसको लेके जाना चाहे, प्रोफेशनल लेवल तक लेके जाना चाहे तो आप उसमें कर सकते हो। वहाँ पे आपको फ्री थीम्स बहुत ज़्यादा मिल जाते हैं और सबसे बेहतरीन बात यहाँ पे ये है कि यहाँ पे आपको फ्री प्लगइन्स जो है ना वो बहुत ज़्यादा मिलते हैं। अगर हम Shopify को देखें तो वहाँ पे प्लगइन्स लिमिटेड है, इतने ज़्यादा प्लगइन्स आपको नहीं मिलेंगे। अगर आप woocommerce पे आएंगे तो woocommerce में आपको बहुत ज़्यादा प्लगइन्स मिलते हैं eCommerce के रिलेटेड, चाहे वो आपको ऑटोमेटिक इनवाइस बनाना हो, चाहे eCommerce के और बहुत ज़्यादा features आपने यूज़ करने हो, जो भी है वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा प्लगइन्स मिल जाते हैं और आपको थीम्स भी मिल जाते हैं। अगर आपने पेड थीम लेने होते हैं तो यहाँ पे पेड थीम भी woocommerce में भी होते हैं, तो वहाँ पे पेड थीम भी आप ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे इतने एडिटिंग के लिए बहुत ज़्यादा टूल्स है woocommerce में कि आप अपना वेबसाइट को, अगर आपके पास थोड़ी बहुत नॉलेज है डिज़ाइनिंग की, तो आप अपना स्टोर इतना अच्छा खासा विदाउट कोडिंग डिज़ाइन कर सकते हैं woocommerce पे और प्रोफेशनल लेवल तक उसको ले सकते हो। अगर हम SEO की बात करें, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन की बात करें, तो Shopify में आपको थोड़ी ज़्यादा आपको ज़्यादा स्ट्रगल करनी होती है SEO को लेके और अपने साइट को रैंक करने के लिए, क्योंकि Shopify अगर प्लेटफॉर्म को अगर हम देखें तो ज़्यादातर वो ड्रॉप शिपिंग के लिए यूज़ होता है और ड्रॉप शिपिंग में आपके जो है ना एड्स चलाने से आपके कस्टमर्स आते हैं, तो ऑर्गेनिकली रैंक करने में आपको थोड़ी ज़्यादा जान लगानी होती है Shopify में।
अगर हम woocommerce में एसईओ की बात करें, अगर woocommerce पे हमारा स्टोर है तो वहाँ पे आपको बहुत सारे एसईओ के टूल्स मिल जाते हैं कि उससे आप अपना इजीली अपने स्टोर को जो है ना वो रैंक कर सकते हो और उसकी एसईओ जो है ना वो आप बेटर कर सकते हो। अच्छा जी, सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है वो पेमेंट्स की। अगर हम पेमेंट की बात करें, अगर आप Shopify पे काम करते हो तो Shopify की जो अपनी पेमेंट है Shopify पेमेंट्स, वो आप यूज़ करते हो और वहाँ पे आप ट्रांजैक्शन वगैरह फ़ीस भी देते हो और वो अपने स्टोर से कनेक्ट करके आप उससे जो है ना अपने पेमेंट्स को जो है ना वो रिसीव करते हो। सेम अगर हम woocommerce में भी देखें तो woocommerce पे भी वू पेमेंट का जो फीचर है वो अवेलेबल है, वहाँ पे आप उसको कनेक्ट करके अपने स्टोर पे पेमेंट्स एक्टिवेशन ये सारी चीज़ें कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको जो है ना ये सेम टू सेम मिलेंगे, मतलब इसमें इतना ख़ास डिफरेंस जो है वो नहीं है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है वो स्टोर सिक्योरिटी के है कि आपका स्टोर हैक ना हो, उस पर कुछ स्पैम्स ना आ जाए, कुछ इससे डेटा लीक ना हो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप अपने स्टोर की सिक्योरिटी आप कैसे जो है वो रखते हो। अगर हम Shopify की सिक्योरिटी की बात करें तो वहाँ पे बिल्ट इन सिक्योरिटी है और बहुत ही सिक्योर प्लेटफॉर्म है Shopify। अगर हम woocommerce की बात करें तो woocommerce पे आपको थोड़ी बहुत मेहनत करनी होती है, आपको एसएसएल सर्टिफिकेट इंस्टॉल करना होता है अपने वेबसाइट के ऊपर और उसको सिक्योर बनाना होता है, ठीक है। तो woocommerce को लेके अगर आप थोड़ा बहुत मेहनत करेंगे, काम करेंगे, तो वहाँ पे आप अपना स्टोर बिल्डअप करके एक प्रोफेशनल और नेक्स्ट लेवल तक को ले जा सकते हो। अगर अगर मैं अपनी बात करूँ तो मेरा अपना ही स्टोर भी woocommerce पे भी है, जो मैं अपना आ, मेरा पर्सनल स्टोर है जिससे मैं प्रोडक्ट सेल करता हूँ, तो woocommerce पे बना हुआ है। अब आपने कौन से प्लेटफॉर्म पे सेल करना है, आपने कौन से प्लेटफॉर्म पे आपने स्टोर बनाना है, आपके लिए कौन सा प्लेटफॉर्म बेस्ट है, मैंने सारी चीज़ें आपके सामने रख दी है। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सा प्लेटफॉर्म यूज़ करना चाहते हो, कौन सा प्लेटफॉर्म आप अपने लिए बेहतर समझ सकते हो। और Shopify पे मैंने ऑलरेडी कोर्स भी बना लिया है, तो अगर woocommerce के बारे में आपकी नॉलेज लिमिटेड है और आपको नहीं पता कि woocommerce को लेकर हम अपना स्टोर कैसे बना सकते हैं, तो आप अपना मुझे इंटरेस्ट शो करें कमेंट सेक्शन में, आप मुझे बताएं।
अगर आप।
तो अगर मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा लोगों का इसमें इंटरेस्ट है तो मैं इस पर भी एक कोर्स, फ्री कोर्स बना दूंगा और यूट्यूब पे पोस्ट कर दूंगा। लेकिन तकरीबन एक हज़ार तक कमेंट्स अगर मुझे आए तो मुझे लगेगा कि हाँ भाई इतने लोग तो इंटरेस्टेड है woocommerce को लेके और इसको सीखने के लिए और इस पे काम करने के लिए, तो फिर मैं सोच सकता हूँ इस पर फ्री कोर्स बनाऊँ कंप्लीट और इस पर आप अपना स्टोर बनाएं। अब आपने कंपैरिजन करना है, आपने देखना है कि आपके लिए कौन सा बेस्ट है, वो आप फैसला करें। कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि आपके लिए कौन सा बेस्ट है, कौन सा प्लेटफॉर्म पे आप काम करना चाहते हो। अगर आपको उसके लिए नॉलेज चाहिए तो भी मुझे बताएं, लेकिन आपने कमेंट सेक्शन में मुझे मस्ट बताना है। तो जी दोस्तों, ये थी आज की वीडियो और मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आ गई होगी। अगर आपके जहन में फिर भी कोई क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। मुझे दीजिए इजाज़त नेक्स्ट वीडियो तक, अल्लाह हाफिज़।